फिजी क्योर नियूरो डिहांफ होस्पिटिल आधुनिक मशीनों से युक्त फिजियो थेरपी पता है पारस विद्या विहार स्कूल के सामने तिली रोड सागर केदारनाथ धाम से लगी बस्ती में भगबान गणेश विराजमान किये गए हैं केदारनाथ धाम का पूरा स्ट्रक्शर जांकी के रूप में सजाया गया है ये मनुहारी और मन को प्रसन्नी करने वाली जांकी सागर के मोहनगरवाड में लगाई गई है अर बाल में लगी अबाद के अटार लगी आने वगाई है लगवार भाइडं़ क्रेशा झाली करने शाफोग रगी जारी जा वाला में पकलवाई है अर अर ये भाईर भाफश में विए हैं बिहारी जी मंदिर के पीछे चकिया पर राजेश कुमार सोनी ढाने वालों ने ये जहांकी 20 दिन में तैयार की है का कहना है कि पहले इस तरह की जहांकी लगाई जाती थी लेकिन अब बिलुप्त होती जा रही है और नीचे जो है माता पारवती पुत्र गणेश के लिए वहां उसे जूला जुला रही है कि ये द्रस नीचे उन अंदर मन बना हुगा है लादय पुष्रिभी वहां वराजवा ने हमारा उद्देश ये है कि इस प्रकार की जहांकी और भी जो लगा है इसको देखके प्रेरे थी पर हमारे सनातन धर्म का प्रिचाब है जो ये जो भी अला है ये बहुत पुरानी कि ये दो भागों में हैं उपर के धार नाध्दाम जिसमें रिशी मुनी परवत पर तपस्या करते दिखाए दे रहे हैं शद्धालू दर्शन करने के लिए जा रहे हैं कच्चे रास्ते से आवागमन हो रहा है हैलीपेट भी बनाया गया है नीचे कैलाश परवत जिसमें भगवान आस्मान से माता पारवती को गनेश जी को वाहों में जूला जुलाते हुए दर्शन करते नजर आ रहे हैं बाजू में भगवान कृष्णी भी इस द्रश्य को देखकर आनन्दित हो रहे हैं बाजू में नंदनवन है जहां राधा कृष्ण है वहीं इसी इलाके में भगवान गडिश शिवजी के रूप में भी विराजमान है तो वहीं एक और सोनी परिवार ने चंद्रियान के रू में करीब पांच दिन का समय लगा है जिसमें बादलों का स्वरूप दे कर उस पर भगवान गडिश विराजमान है और उसके उपर मिसाइल और उपर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं फिजीक के ओर नियूरो डिहांफ होस्पिटिल आधुनिक मशीनों से युगत फिजियो थैरेपी, हिरदय, डाइबिटीज, थैराइड, हटी, वज्जोर, रोग विशेशक्य, नियूरो संबंदी रोग, मनो रोग विशेशक्य, इस्त्री रोग विशेशक्य, आपके नग अभी एबं प्रजेश्टिट विशेशक्यों की तीव, पता है पारस विद्या विहार स्कूल के सामने इली रोड सागर